नौवां अध्याय। श्री कृष्ण बोले, हे अर्जुन, तुम में ईर्ष्या नहीं है, इसलिए ये अति गुप्त शास्त्रीय ज्ञान है। अनुभव तुमसे कहता हूँ, इसे ज्ञान जानकर तुम तुम्हारा अशुभ न होगा। ये ज्ञान सब विद्याओं में श्रेष्ठ है तथा सब गोपनीयों में गुप्त है एवं परम पवित्र उत्तम प्रत्यक्ष फल वाला है और धर्मयुक्त है। साधन करने में बड़ा प्रत्यक्ष फल वाला धर्मयुक्त है, साधन करने में बड़ा सुगम और नष्ट नहीं होता। परंतप है इस धर्म पर जो श्रद्धा नहीं रखते वे मुझे नहीं पाते और इस मृत्युयुक्त संसार में बार बार लौटते हैं। मैं अव्यक्त हूँ और मैंने ही ये सब जगत प्रकट किए हैं। सब प्राणी मुझ में स्थिर हैं, परंतु किंतु मैं उनमें नहीं हूँ, मुझमें सब भूत नहीं है। मेरा ये ईश्वरीय कर्म देखो, मेरी ही आत्मा सब भूतों का पालन करती हुई भी नियत नहीं है। जिस प्रकार सर्वत्र सर्वत्र बहने वाली महान वायु समस्त आकाश में व्याप्त है, उसी प्रकार सर्वत्र भूत उस मुझमें है। ऐसा समझो। हे मंत्र मंत्र होम का जिस प्रकार सर्वत्र उसी सर्वत्र भूत तो मुझमें है, ऐसा समझो। हे कांत्य, सभी जीव कल्प के अंत में मेरी प्रकृति में आ मिलते हैं। कल्प के प्रारंभ में उनको फिर उत्पन्न करता हूँ। अपनी प्रकृति का आश्रय लेकर उसके गुणों का वो स्वभाव वाले समस्त भूत कर्म भूत वर्ग को बार बार उत्पन्न करता हूँ। हे धनंजय, मेरे ये कर्म मुझे नहीं बांधते, क्योंकि मैं उदासीन की तरह मैं इनमें आसक्त नहीं हूँ और स्थिर हूँ, और मैं अधिकाष्ठा होकर प्रकृति द्वारा चराचर जगत को उत्पन्न करता हूँ। हे कांते, इसी कारण ये जगत बनता बिगड़ता रहता है। मूर्ख लोग मेरे परम स्वरूप को नहीं जानते हैं कि समस्त चराचर का स्वामी हूँ। जो मुझको मनुष्य जानकर अवहेलना करते हैं, उनकी आशा व्यर्थ और कर्म निष्फल, ज्ञान निरर्थक, चित्त भ्रष्ट है। वे उसी आसुरी शक्ति के वश में है जो मोह को उत्पन्न करती है। हे पार्थ, विवेकी जन जो देवी प्रकृति में स्थित है, वे मुझे संसार का आदि अविनाशी जानकर अन्य मन से भजते हैं। वे दृढ़वती सदा मेरे कीर्तन करते हैं, भक्ति में उपासना करते हैं। कोई एक तव से, कोई पृथक तव से, और कोई मुझमें अनेक रूपों वाला विश्व रूप मानकर उपासना करते हैं। श्राद्ध यज्ञ में, स्मार्त यज्ञ में हूँ, पितृ यज्ञ में हूँ, तथा औषधि मंत्र होम का साधन धृत अग्नि होम में भी मैं हूँ। इस जगत का पिता माता धारण करता पिता माँ जानने योग्य पदार्थ ओंकार ऋग्देव ऋग्वेद सामवेद और यजुर्वेद भी मैं ही हूँ।
गति पालन करता, प्रज्ञ साक्षी, निवास स्थान, रक्षक, मित्र, उत्पन्न करने वाला, संहार कारक, आधार, प्रलय स्थान और अविनाशी बीज मैं ही हूँ। मैं सूर्य रूप तपता हूँ, मैं ही वर्षा रोकता हूँ, मैं ही वर्षा करता हूँ। हे अर्जुन, मैं ही वर्षा करता हूँ और सत असत भी मैं ही हूँ। तीनों वेदों का ज्ञाता सोम पाने वाले परपहित यज्ञ द्वारा मेरी पूजा करके स्वर्ग चाहते हैं और इंद्र के पुण्य लोक पहुंचकर स्वर्ग में देवताओं के योग्य दिव्य सुख भोगते हैं। वे उस विशाल स्वर्ग लोक के सुख भोगकर पुण्य के क्षीण होने पर फिर से मृत्यु लोक में आते हैं। इस प्रकार तीनों वेदों के यज्ञादि धर्मों के पालन करने वाले भोग की इच्छा रखने वालों का आवाग आवागमन होता रहता है, जो अन्य भाव से चिंतन करते हुए मेरी उपासना करते हैं और उन्हें नित्य योगियों के कर्म क्षेम अतः स्थान भोजना संदान मैं इनकी इनकी रक्षा करता हूँ। हे कांतदे, जो दूसरे देवताओं का भगत है और श्रद्धा से उन्हें पूजते हैं, वे भी मेरा ही पूजन करते हैं, परंतु ये पूजन विधि पूर्वक नहीं है। सब यज्ञों का भोक्ता और स्वामी ही मैं ही हूँ। जो मेरे व्रत को नहीं जानते वे आगमन से नहीं छूटते। हे देवताओं के पूजने वाले देवलोक को प्राप्त होते हैं, पितरों को पूजक पितर पितरलोक को प्राप्त होते हैं और यज्ञा यज्ञ यज्ञादिकों के पुजारी यज्ञलोक को जाते हैं और मेरा पूजन करने वाले मुझे प्राप्त होते हैं। भक्ति से पत्र, पुष्प, फल और जल को मुझको अर्पण करता है। ये उस शुद्ध अंतकरण वाले व्यक्ति के भक्ति से दिए हुए पदार्थ को मैं बड़ी प्रसन्नता से ग्रहण करता हूँ। हे कांतदे, जो तुम करते हो, खाते हो, वह सब मेरे अर्पण करो। ऐसा करने से कर्म बंधन रूप शुभ रूप अशुभ अशुभ फलों के मुक्त हो जाओगे और संन्यास योग्य युक्त होकर मुक्ति और वो मुझमें अवश्य पाओगे। मैं समस्त भूतों के समान हूँ, ना कोई मुझे अप्रिय है ना ही प्रिय। जो कोई मुझको भक्ति से बचता है वह मुझमें और मैं उसमें हूँ। यदि कोई दुराचारी भी हो और अन्य भाव से मेरा भजन करे, उसको मैं साधु ही मानता हूँ, क्योंकि उसने उत्तम मार्ग ग्रहण किया है। वह शीघ्र ही धर्मात्मा धर्मात्मा होता है और चिरस्थायी शांति को पाता है। हे कांतदे, ये निश्चय करके जानो कि मेरा भगत कभी नाश को प्राप्त नहीं होता। हे पार्थ, मेरा आश्रय पाकर नीच कुल में उत्पन्न स्त्रियां वैश्य शूद्र उत्तम गति को पाते हैं। फिर भी जो पुण्यवान भगत राजश्री और ब्राह्मण ब्राह्मण हैं, उनकी तो बात ही क्या। अतः वह इस नाशवान और दुखों भरे संसार में जन्म पाकर तुम मेरा ही भजन करो, मुझ में ही मन लगाकर मेरे भक्त बन जाओ। फिर मेरी पूजा और मुझे नमस्कार कर मुझ मुझमें लो लगाए रहकर मुझमें ही लीन हो जाओ।
नौवें अध्याय का महात्म्य। श्री नारायण बोले, हे लक्ष्मी, दक्षिण देश में एक बड़ा अधर्मी शूद्र रहता था। वह बड़ा पापी और मांस बदरा आहारी था। जुआ खेले, चोरी करे, पर स्त्री गमन करे। एक दिन मदिरा पान से उसकी देह छूटी, वह मरकर प्रेत हुआ। एक बड़े वृक्ष पर रहे। एक ब्राह्मण ने उसे भी उसी नगर में रहता था। एक दिन भिक्षा मांगकर स्त्री को लाकर देवे। उसकी स्त्री बड़ी कल्याणी थी। समय पाकर न दोनों ने प्राण त्यागे। वह दोनों मरकर प्रेत हुए और वे उसी वृक्ष पर आकर रहे जहाँ वह प्रेत रहता था। वहाँ रहते रहते कुछ काल व्यतीत हुआ। एक दिन उसकी पिशाचिनी ने कहा, पुरुष पिशाच, तुमको क्या पिछले जन्म की खबर है? तब पिशाच ने कहा, खबर है, पिछले जन्म में मैं ब्राह्मण था। तब पिशाचिनी ने कहा, तूने पिछले जन्म में क्या साधना की थी जिससे तुझको पिछले जन्म की खबर है? <clears throat> तब उसने कहा, मैंने पिछले जन्म में एक ब्राह्मण था, अध्यात्म कर्म सुना सुना था। तब फिर पिशाचिनी ने कहा का तूने और कौन सी साधना की थी? ब्राह्मण कौन था? वह अध्यात्म कर्म कौन था जिसके सुनने से तुझे पिछले जन्म की खबर है? पिशाच ने कहा, मैंने कोई पुण्य नहीं किया, केवल गीता का श्लोक श्रवण किया था। उसका प्रयोजन ये है कि एक समय अर्जुन ने श्री कृष्ण से तीन बातें पूछी जो गीता जी के नव अध्याय में लिखी थी कि वह तीन बातें पिशानी पिशाच श्रवण को करी। इन बातों को सुनते ही एक और भूत प्रेत भूत और प्रेत वृक्ष से निकला और उसने कहा, अरे पिशानी, ये तीन बातें फिर से कहो जो अभी सुना रही हो। पिशानी ने कहा, तू कौन है? मैं तुझे नहीं जानती। मैं अपने पति से पूछती हूँ, वह कर्म कौन सा था जिससे पिछले जन्म में की खबर रही। इन बातों को सुनते ही उस उनकी भूत प्रेत देही छूटी, तत्काल देवी देव देही पाई। स्वर्ग से विमान आए, उन पर बैठकर बैकुंठ को गए। श्री नारायण जी ने कहा, हे लक्ष्मी, यह नौवां अध्याय का माध्यम था। दसवां अध्याय। श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे महाबाहो, और और भी मेरे कल्याणकारक वचन सुनो। तुम पर मेरी अत्यंत प्रीति है, अतएव तुम्हारे कल्याण के लिए कहता हूँ। मेरी उत्पत्ति का हाल ना तो देवगण जानते हो ना ही महर्षि लोग। मैं ही देवों और महर्षियों का अधिकरण हूँ, जो मुझे अजन्मा, अनादि और सब लोगों का ईश्वर जानते हैं। वे सब मोह रहित हैं और उनके पाप नष्ट हो गए। बुद्धि, ज्ञान, अमूढ़ता, क्षमा, सत्य, दम, शम, दुख, जन्म, मरण, भय और अभय, अहिंसा, समता, संताप, तप, दान, यश, अपयश इत्यादि जो अनेक प्रकार के भाव हैं, वे सब मुझमें मुझसे उत्पन्न होते हैं। सात महर्षि उनके पहले चार मनुष्य मेरे मनुष्य मन से उत्पन्न हुए। जगत के समस्त प्राणी उनसे उत्पन्न हुए। जो मनुष्य मेरी इस विभूति को भली भांति जानते हैं, वे निश्चय योग से सिद्ध होते हैं। इसमें संदेह नहीं, ये जानकर कि ये जानकर कि मैं ही सबका उत्पत्ति कारण हूँ, मुझमें ही सबकी प्रवृत्ति होती। विवेकी प्राणी मेरे उपासना करते हैं, मुझमें अपने चित्त का और प्राणों को लगाकर एक दूसरे को समझता समझाते हुए भजन करते हैं, सदा संतुष्ट और सुखी रहते हैं। संतुष्ट चित्त को चित्त को सावधान प्रतिपूर्वक भजन करने वाले को मैं ऐसा बुद्धि योग देता हूँ जिससे वे मुझे प्राप्त कर लेते हैं। उन पर अनुग्रह करके मैं उनकी बुद्धि में स्थित हो दे दे दीप्यमान से ज्ञान से अज्ञान मूलक संसारी अधिकार का नाश करता हूँ। अर्जुन ने कहा, आप पार ब्रह्मा हो, परम धाम परम मित्र अचल दिव्य पुरुष हो, अति आदि देव हो, अजन्मा हो, संन्यासी को तुमको सब ऋषि देव ऋषि नारद आश्रित देवज्ञ व्यास भी ऐसा कह गए हैं और स्वयं स्वयं भी कह रहे हो। हे केशव, जो तुमने मुझसे कहा कि सो सब मैं सत्य मानता हूँ। हे भगवान, देवता और दानव इन दोनों से ही तुम्हारे रूप को नहीं जाना। हे सब जीवों के उत्पन्न करने वाले भूतेश, हे देव जगत जगतपते, हे पुरुषोत्तम, आप स्वयं ही अपने मन को जानते हैं। अतएव आप अपनी उन विभूतियों का हाल पूर्णतः वर्णन कीजिए जिनके द्वारा आप इन सब लोकों का व्याप्त हो रहे हो व्याप्त हो रहे हैं। हे योगिन, हे भगवान, हे सदैव आपका चिंतन करता हुआ मैं आपको किस प्रकार से जान सकता हूँ? आपका ध्यान किन किन भावों से करना योग्य है? हे जनार्दन, कृपया अपनी माया और विभूतियों को विस्तार से कहिए। इस अमृत रूप आपकी वाणी को सुनने से मेरा मन तृप्त तो नहीं होता है। श्री भगवान ने कहा, मेरा विस्तार कर तो तो अनंत है तो भी मुख्य विभूतियों को मैं सुनाता हूँ। हे गुणाकेश, समस्त भूतों के अंतकरण में रहने वाली आत्मा मैं ही हूँ, मैं ही मैं ही उनका आदि और मध्य और अंत हूँ। आदित्यों में विष्णु, प्रशंकों के अनेक किरणों में भूषित सूर्य और मरुदगणों में मारीच और नक्षत्रों में चंद्रमा हूँ। मैं वेदों के सामवेद और देवों में इंद्र, इंद्रियों में मन और धृत मात्र में चैतन्य ही मैं हूँ। रुद्रों में शिव और यक्ष राक्षसों में कुबेर, अष्ट वासुओं में अग्नि और पर्वतों में सुमेरु में ही हूँ। हे पार्थ, पुरोहितों में बृहस्पति, सेनापतियों में स्कंद और जलाशयों में समुद्री में ही हूँ। मैं ही महर्षियों में भृगु भृगुवाणी हूँ। अक्षरों में ओंकार, यज्ञों में जप और स्थावरों में हिमालय में ही हूँ। वृक्षों में पीपल और देवऋषियों में नारद और गंधर्वों में चित्ररथ, सिद्धों में कपिल मुनि और वेदों में अमृत उत्पन्न चेवा उच्चे श्रेदवा।
उच्च गजेंद्रों में ऐरावत, हाथियों में ऐरावत हूँ और मनुष्य में राजा भी मैं हूँ। शास्त्रों में ब्रज और गौ गौ में कामधेनु, प्रजा में प्रजा की उत्पत्ति करने वाला कामदेव और सर्पों की बासुक ही मैं हूँ। नागों में शेषनाग हूँ, जलचरों में वरुण हूँ, पितरों में अर्यमा हूँ और करने वाला शासन करने वालों में यमराज हूँ और दैत्यों में प्रहलाद प्रहलाद ग्रास करने वालों में काल, मृगों में सिंह और पक्षियों में गरुड़ हूँ मैं ही हूँ। शुद्ध करने वालों में वायु और शस्त्रधारियों में राम, मछलियों में मगर और नदियों में गंगा ही मैं ही हूँ। हे अर्जुन, सब प्राणियों का आदि मध्य और अंत विद्याओं का आत्म अध्यात्मा और वाद विवादों को मैं बाद ही मैं हूँ। अक्षरों में ओंकार समास अक्षरों में सब प्राणियों का आदि और अंत विद्याओं में आत्मविद्या और विवादों में वादी मैं हूँ। अक्षरों में ओंकार, समासों में द्वंद्व और अक्षय खोख और चार मुख वाला ब्रह्मा भी मैं हूँ। सबको हरने वाली मृत्यु और भविष्य में होने वाले पदार्थों उत्पत्ति, स्त्रियों में कीर्ति, लक्ष्मी, वाणी और स्मृति, मेधा, दित्ती और क्षमा में मैं हूँ। साम वेद, ब्रह्म सास और छंदों में गायत्री, मासों में मार्गशीर्ष और ऋतुओं में बसंत ही मैं हूँ। शलियों में जुआ और तपस्वियों में तेज भी मैं हूँ। जय उद्योग और सात्विकों में सत्य भी मैं हूँ और यादवों में वासुदेव और पांडवों में अर्जुन, मुनियों में व्यास और कवियों में शुक्र ही मैं हूँ। दमन करने वालों में दंड और जय चाहने वालों में नीति विग्रह पदार्थों का मौन ही मैं हूँ। ज्ञानियों में ज्ञानी मैं ही हूँ। अर्जुन, भूत भाव को जो बीज है वह भी बीज ही मैं हूँ। अतिरिक्त चराचर भूत नहीं, <clears throat> भूत कुछ भी नहीं है। हे परंतप, मेरी दिव्य भूतियों का अंत <clears throat> नहीं है। ये विभूतियों का विस्तार मैंने संक्षेप में कहा। जो मेरे बस, जो वस्तुएं ऐश्वर्यवान और शोभायान है, यशवान है, उन्हें मेरे ही तेज के अंश और उत्पन्न है हुआ है जानो अथवा हे अर्जुन, इस ज्ञान से अंश से उत्पन्न हुआ जानो अथवा अर्जुन, इस ज्ञान के तुमको क्या प्रयोजन है। यही ज्ञान जान लो कि मैं मैं अपना एक ही अंश और इस संपूर्ण जगत में व्याप्त हूँ। दसवें अध्याय का महात्म्य।
श्री नारायण जी बोले, हे लक्ष्मी, अब दसवें अध्याय का महात्म्य कहता हूँ, तुम श्रवण करो। एक समय कैलाश पर्वत पर शिव पार्वती बैठे थे। एक हंस मेरे दर्शन को आया। वह हंस ब्रह्मा का वाहन था। ब्रह्मलोक से मानसरोवर को जाता था। उस सरोवर में सुंदर कमल के फूल थे। वह हंस इस कमल को ला, सांग लांघने लगा। उसकी परछाई कमल पर पड़ी। वह हंस अचेतन काला हो गया हो और आकाश में गिर पड़ा। तब उसी समय उसी मार्ग पर एक गण आया। वो हंस को गिराकर देखकर गण ने कहा, हे स्वामी, वह हंस आपके दर्शन को आया था, श्याम वर्ण होकर सिर गिर पड़ा। गण मेरी आज्ञा से हंस को ले आया। मैंने पूछा, हे हंस, तू श्याम वर्ण क्यों क्यों आया है? तू श्याम वर्ण को क्यों आया है? तो हंस ने कहा, हे प्रभु जी, मैं आपके दर्शन को आ रहा था। मानसरोवर कमल के फूल खिले हुए थे तो मैंने उनको लांघ कर आया हूँ। उससे मेरी देह श्याम वर्ण हो गई और मैं आकाश से गिर पड़ा। मैं कारण मैं नहीं जानता। ये सुनकर शिवजी हंसे। तब आकाशवाणी हुई, हे शंभू जी, कमलानी से पूछो, वह कहेगी। कमलानी ने कहा, पिछले जन्म में मैं अप्सरा थी, नाम पद्मावती था। उसमें श्री गंगा जी के किनारे एक पंडित स्नान कर करके गीता जी के दसवें अध्याय का पाठ किया करता था। एक दिन राजा इंद्र का सिंहासन हिला। तब इंद्र ने मुझे आज्ञा दी कि तू जाकर उस पंडित की तपस्या भंग कर। आज्ञा पाकर मैं उस विपर के पास गई। उस विपर ने मुझे श्राप देकर कहा, हे पापिन, तू पापिन कमलानी हो जा। उसी समय मैं कमलानी हो गई और तभी मैं गीता के दसवें अध्याय का पाठ करती हूँ। उस उसी से मेरा तेज है कि मुझको लांघने वाला काला हो कर अचेत हो जाता है। तब हंस ने कहा, मेरा ये श्यावण कैसे श्वेत हो श्वेत वर्ण में और तूने किस कमल को देह से छुटकर कैसे देवी दे पाई? तब कमलानी ने कहा, जब कोई श्री गीता जी के दसवें अध्याय का पाठ सुनवाएगा तब उसका उद्धार होगा। तब उस पंडित ने सरोवर में स्नान कर शालिग्राम का पूजन कर दसवें अध्याय का पाठ किया। उसे हंस कमलानी को सुना और तब उनका आधार हुआ। तत्काल हंस श्वेत हुआ और कमलानी देवकन्या हुई। ग्यारहवां अध्याय। अर्जुन ने कहा, हे श्री कृष्ण, हे भगवान, मुझ पर कृपा करके अत्यंत गुप्त अध्यात्म विषय वचन जो आपने कहे उनसे मेरा मोह दूर हो गया है। हे कमल नेत्र, मैंने जीवों की उत्पत्ति और नाश का कारण आपका अक्षय महात्म्य और आपके मुखराबिंद विस्तार पूर्वक सुना है। पुरुषोत्तम, मैंने आपने जैसा अपना वर्णन किया वह आपका रूप देखने की मेरी इच्छा है। हे योगेश्वर मधुसूदन, आप यदि मुझे उसको देखने योग्य समझे, आप अपना अविनाशी रूप मुझे दिखलाएं। श्री भगवान ने कहा, हे पार्थ, नाना प्रकार के नाना वर्णों के और नाना प्रकाश के सत सत सहित दिव्य रूपों को देख भारत तुम वसु रुद्र अश्विनी तुम अविनाशी आकाश नाना प्रकार शत सहस्त्र और दिव्य रूपों को देख तुम भारत तुम अश्विनी कुमार मरुदगण और पहले कभी ना देखे ऐसे आश्चर्य देखो कि गुणाकेश चराचर सहित ये जगत देखो कि जो कुछ देखना चाहो यहाँ मेरी देह में देख लो, परंतु इन नेत्रों से मुझे नहीं देख पा सकोगे, इसलिए तुमको दिव्य नेत्र देता हूँ, उनसे मेरा दिव्य रूप देखो। संजय ने धृतराष्ट्र से कहा, हे राजन, इस प्रकार श्री कृष्णचंद्र जी ने अर्जुन से कहा, आप उसको दृष्टि देकर अपना अलौकिक रूप दिखाया। उस विश्व का रूप अनेक मुख और अनेक नेत्र थे, उनमें अनेक अद्भुत दृश्य थे। देह पर अनेक सुंदर सुंदर आभूषण तथा आयुधों के सुसज्जित देह दिव्य और वस्त्र थे। इस दिव्य गंध और शरीर पर लगे थे। उस समस्त आश्चर्य में अनंत देव सुंदर और अनंत देव सब मुख दिखाई देते थे। आकाश में यदि हजारों सूर्य की प्रभा भी एक साथ हो, उन परमात्मा की प्रभा समानता न कर सकी। उस समय अर्जुन देवाधिदेव देव श्री का अनेक प्रकार के विमल समस्त जगत का एकत्रित देखा। तब अर्जुन ने आश्चर्य से चकित हो गया, उसका शरीर रोमांचित हो गया। उसने शीशा नवाकर हाथ जोड़कर कहा, हे देव, तुम्हारी देह में सब देव भिन्न भिन्न प्राणियों और समुदाय कमलासन और बैठे हुए हैं। देवताओं के ईश ब्रह्मा, संपूर्ण ऋषि, दिव्य सर्पों और देखता हूँ। विश्वेश्वर, तुम्हारे अनेक भुजा, अनेक उदर, अनेक मुख, अनेक अनेक नेत्र हैं। तुम्हारा रूप अनंत है। तुम्हारे अनंत तथा आदि को नहीं देखता, किंतु समस्त विश्व तुम्हारा ही रूप दिखता है। तुमको किरीट युक्त गदा युक्त गदा चक्र धरे और ये देदिश्यान तेजो राशि सर्वत्र चमकते हुए अग्नि तथा सूर्य की भांति प्रकाशमान दुर्लभ अपसरा देख देख रहा हूँ। मेरे मात से ही तुम्हें ब्रह्मा जाने की वास्तु विश्व में महान आधार नित्य सनातन धर्म रक्षक पुराण पुरुष हो। मैं आपको आदि मध्य और अंत रहित अनंत शक्ति अनंत भुज चंद्र सूर्य जिसके ऐसे कीर्तिमान अग्नि से मुख्य बाला अपने तेज इस संपूर्ण संसार को तपते हुए देख रहा हूँ। हे महात्मन, पृथ्वी और आकाश के मध्य वह अनंत और संपूर्ण दिशाएं आपसे ही व्याप्त हो रही हैं। आपका ये अद्भुत और उग्र रूप।